Hello students, कैसे हो आप लोग? तो तयार हो जाएए पढ़ने के लिए Next Content of Transportation in Human Being for Class 10 Students, इस वीडियो में हम लोग discuss करने जा रहे हैं Blood Bessels के बारे में तो कहीं मत जाएए इस वीडियो को जरूर अंतितक देखिए हम लोग अब जो पढ़ने जा रहे हैं वो बहुत important और इस Transportation in Human Being का बचा हुगा बहुत important पार्ट है तो चलिए तयार हो जाएए अगर आपने पिछली वीडियो इसको नहीं देखा है तो description box में जाकर के link को open कीजिए और महां से पिछली वीडियो को जरूर देखिए तो students, हम discuss करते हैं इसमें blood vessels तो क्या होती है blood vessels आप लोग 7th class में भी इसके बारे में पढ़ चुके हैं लेकिन अब 10th class में आप पढ़ेंगे इसको details में तो चलिए पहुंच जाते हैं अब हम लोग इस पूरे topic पर जो की आपको साफ साफ इस screen पर दिखाई दे रहा है इस इस वीडियो में बहुत ही खास बात ये है कि इसमें हम cable blood vessels को पढ़ेंगे ही नहीं बलकि हम उनके exceptions और उनके functions को भी जानेंगे और कैसे वो काम करती हैं उसको भी हम समझेंगे इस तो देखिए आप लोग blood vessels दो टाइप की होती हैं कौन कौन सी तो आप लोग देख रहे हैं कि हर्ट जिस तरह से आपको हमने बताया था कि हर्ट को 200 मेडिया वाइट किया जाता है एक आपका left और एक right हिस्सा इसी तरह से हम लोग उने देखा है कि जो ये right part और left part है इस से अलग-अलग तरह की blood vessels जूड़ी होई है जैसा कि आप color से समझ रहे होंगे कि इधर red color है और इधर आपका इधर red और इधर आपका blue color दिखाई दे रहा है तो blue color इसलिए दिखाया गया है क्योंकि ये ऐसी blood vessels है जो केवल और केवल deoxygenated blood को ही carry करती है तो deoxygenated blood क्या होता है इसको हमने वैसे पिछली वीडियोज में बताया है लेकिन फिर भी आप समझ लीजिए कि जिस blood में CO2 का concentration बहुत ज़्यादा होता है या CO2 का amount ज़्यादा होता है O2 का amount बहुत कम होता है तो ऐसे blood को deoxygenated blood कहा जाता है लेकिन इधर बाली जो blood vessels है इनमें जो blood flow करता है वो oxygenated blood होता है और oxygenated blood क्या होता है oxygenated blood होता है जिसमें oxygen का concentration ज़्यादा होता है और CO2 का concentration कम होता है तो ऐसे blood को हम oxygenated blood कहते हैं हम इसको simple language में pure blood और इसको simple language में impure blood भी कहते हैं तो pure और impure blood अब आप clear हो गया होगा, ऐसी blood vessels जो pure blood को carry करती हैं, उनको हम लोग artery कहते हैं, artery, artery क्या होती है, तो आप लोग को इसके बारे में और detail से पढ़ेंगे, लेकिन अभी किबल हम लोग एक मोटा मोटा समझ लेते हैं, कि arteries और veins में क्या difference है, तो arteries जो pure blood को carry करती है, यानि oxygenated blood को carry करत हैं, तो deoxygenated blood को carry करने वाली केवल कोई एक ही बेन नहीं होती है, जो आपको यहाँ पर दिखाया गया है, यहाँ पर artery कोई एक ही नहीं होती है, जो आपको दिखाया गया है, बलकि हमारी पूरी बोड़ी में इस तरह की blood vessels, arteries और veins फैली रहती हैं, तो अब अगर समझें, त उसको हम लोग क्या कहते हैं, वेना कैवा, उससे थोड़ा सा size में कम, उसको हम लोग normal vein कहते हैं, और उससे और size में कम, size का मतलब क्या होता है, जिसका diameter बहुत ज़्यादा होता है, उसको वेना कैवा, जिसका diameter और कम होता है, उसको हम लोग venial कहते हैं, और जिसका diameter बिलकुल भी कम होता है सबसे कम diameter वाली वेन को capillary कहा जाता है तो अब इसी तरह से अगर हम समझें इधर तो सबसे बड़ी artery को हम लोग elastic artery कहते हैं और जो थोड़ा सा diameter में कम होती है उसको muscular artery कहते हैं और जो और diameter में कम होती है उसको आर्ट्रियोल कहते हैं, सब से कम डायमेटर वाली आर्ट्री को केपिलेरी कहा जाता है, तो हो सकता है, आपको इसमें ठोड़ा सा कन्फ्यूजन हो जाए, लेकिन आगे चल करके और किलियर हो जाएगा, लेकिन समझने की करते रहे हैं, अब हम लोग डिटेल से समझ लेते हैं, what is the difference between artery and veins, तो क्या difference है, देखिए हम लोग next page पर समझ लेते हैं, यह एक table बनी हुई है, और इस table से आप लोग बहुत अच्छे से, what is the difference between artery and vein, समझ सकते हैं, आप लोग इसको screenshot लेकर के भी अच्छे से समझ सकते हैं, मैं एक बार इसको define या dictate कर देता हूँ, जैसे carries blood away from heart, यानि कि हमेशा heart से, जो blood को, ऐसी blood vessel यह होती हैं, जो blood को हमेशा heart से ले जाती हैं, फिर उसके बाद blood under high pressure, यानि कि यह जो blood vessel होती हैं, आर्टरी, इन में हमेशा blood high pressure में होता है, यानि कि blood का pressure high होता है, इनकी wall थिक होती है, wall thick का मतलब यह होता है, कि अगर कोई blood capillary है, तो blood capillary की जो दीवार है, वो काफी मोटी होती है, यानि कि इस तरह से आप लोग जो contract करती है, फिर relax करती है, contact और relax, इस तरह से contraction और relaxation को ही हम लोग pulse flow कहते है, narrow lumen, lumen क्या होता है students, जो capillaries या blood vessels के बीच में, जो empty place होता है, इसको हम लोग lumen कहते है, तो जब इसकी wall थिक होगी, थिक wall है, तो lumen अपने आप जो empty place है, वो अपने आप कैसा हो जाएगा, कम, फिर उसके बाद no valves, students, जो artery होती है, artery में कोई bulb नहीं होते है, bulb नहीं होते है, इसको अभी आगे picture में detail से समझ लेंगे, फिर इसके बाद blood rich in oxygen, जैसा कि आपको बताया, heart से जो blood हमेशा जाएगा, body parts में, वो कैसा होगा, oxygenated होगा, तो oxygenated blood को ये carry करती है, अब winds की बात करते है, winds carries blood toward heart, यानि कि toward heart का मतलब, heart के अंदर blood लाने वाली blood vessels होती है, उनको हम लोग winds कहते हैं, और ये blood कहां से आएगा, body से, कैसा blood होगा, deoxygenated, जिसमें carbon dioxide जादा होगी, फिर इसके बाद, next, blood under low pressure, यानि कि blood low pressure में flow करता है, इसकी wall पर pressure थोड़ा कम पड़ता है, thin wall, thin wall का मतलब, जब अगर हम लोग देखें, तो इसकी दीवार कैसी होती है, पतली होती है, next, smooth flow, smooth flow का मतलब, blood आराम से flow करता है, सीधा flow करता है, इसमें बार-बार, जो contraction और relaxation नहीं होता है, large lumen, large lumen का मतलब वही अगर wall अगर पतली हो जाएगी, तो अंदर की जगा बढ़ जाएगी, तो ball पतली होने की बज़े से, thin wall होने की बज़े से, lumen बड़ा हो जाता है, ball present, इनके अंदर ball होते हैं, जो blood के flow को regulate करते हैं, blood poor in oxygen, वही deoxygenated blood होता है, तो यह था difference between artery and veins, आप इसका screen shot लेकर के अच्छे से समझ सकते हैं, चलिए अब थोड़ा सा diagrammatic view देख लेते हैं इसका, यह देखिए diagrammatic view है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, इसका देखिए wall मोटी है, यानि की काफी ज़्यादा थिकने सा आपको यहाँ पर दिखाई दे रही है, और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि ball तो पतली है, लिमन ज़्यादा बड़ा है, लिमन यहाँ पर पतला है, आर्टरीज में लिमन पतला है, यहाँ पर लिमन बड़ा है, तो लिमन ज़्यादा हो गया, यहाँ पर लिमन कम हो गया, ball थिक हो गई, ball पतली हो गई, यह differences हैं, जैसा कि आप नीचे भी देख रहे हैं, यहाँ पर ball पतली है, लुमन बड़ा है, बॉल मोटी है, लुमन चुटा है. अभी तक जो आपको बताया है heart से blood को बाहर ले जाती है और कैसा blood ले जाती है oxygenated veins हमेशा heart की तरफ blood को लाती है कैसा blood लाती है carbon dioxide जिसमें ज़्यादा हो deoxygenated लेकिन इसका exception भी होता है exception का मतलब अल्टा करे ठी अब कैसा उल्टा करेगा वो आप यहां पर समझ सकते हैं देखिए कुछ ऐसी आर्टरी होती है कुछ आर्टरी का मतलब एक आर्टरी ऐसी होती है जो हमेशा बलड को हर्ट से बाहर तो ले जाती है लेकिन ये बलड कैसा होता है डियोक्सिजनेटेट जिसमें कारवन डियोक्साइड ज़्यादा होती है और ये बाहर बलड कहां जाता है लंग्स में लंग्स में बलड जब जाता है हर्ट से वो कैसा होता है डियोक्सिजनेटेट और ये आर्टरी जो हर्ट से lung में blood ले जाती है इसको pulmonary artery कहते है pulmonary artery pulmonary artery is the exception of arteries यह आप अच्छे से समझ लीजिए इसको फिर इसके बाद हम लोग next देखते हैं winds का exception तो winds ऐसी wind जो heart में blood तो लाए लेकिन यह blood कैसा हो oxygenated blood उल्टा यानि कि जिसमें oxygen जादा हो लेकिन यह कहां से blood लाएगी लंग से तो लंग से blood लाने वाली vein oxygenated blood को लाती है और इसको क्या कहते हैं pulmonary vein तो pulmonary vein जो है वो exception है किसका veins का क्योंकि सारी veins blood को carry तो करती है लेकिन वो blood कैसा होता है deoxygenated और थोड़ा clear कर लेते हैं देखिए इस वाले diagram से और कौन से pulmonary artery हलाकि पिछले हम लोग discuss करके आ रहे हैं ये देखिए heart से जो blood जा रहा है lungs में तो ये impure blood है और deoxygenated blood है क्योंकि blue skin color है और ये किस के थो जा रहा है देखिए pulmonary artery के थो तो ऐसी artery जो impure blood को carry करती है pulmonary artery होती है लेकिन ऐसी vein जो pure blood को carry करती है देखिए lungs से blood आ रहा है कहाँ पर heart में इधर heart में आ रहा है तो ये कौन सी vein है pulmonary vein तो इसी लिए ये भी क्या है exception of the vein तो आप लोग समझ रहोंगे अच्छे से आज के लिए इतना ही next video में हम लोग discuss करेंगे blood pressure और pulse rate इन सब के बारे में हम लोग और कुछ heart disease के बारे में discuss करेंगे thank you